नमस्कार, सुप्रभात। दो सप्ताह के जो कार्यक्रम चल रहा है सुदूर संवेदन जीआईएस प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग, इसी क्रम में आज के व्याख्यान जो कि भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का शहरी और क्षेत्रीय अध्ययन में अनुप्रयोग, इस के आज के व्याख्यान में आपका स्वागत है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आज के इस व्याख्यान में आप कुछ ज्ञान को आप मैं साझा करना चाहूँगा। अवश्य मुझे लगता है कि कुछ ऐसी बातें मैं बता पाऊँगा जिसको आप सुन करके आप अपने, चाहे आप छात्र हों अथवा किसी भी कार्यालय में कार्यरत हों, कुछ ना कुछ आप इस प्रौद्योगिकी का और इस थीम में इसका प्रयोग कर पाएंगे। आज के इस जो व्याख्यान है उसका जो पूरा रूपरेखा इस प्रकार से होगी। मैं कुछ परिभाषाएं बताना चाहूँगा। मैं मान के चल रहा हूँ कि आज के जो प्रतिभागी हैं विभिन्न क्षेत्रों से आए हुए हैं और उनका जो पूर्ववत जो उनका बैकग्राउंड है वो हो सकता है अलग-अलग हो, इसीलिए मुझको परिभाषाएं मुझे बतानी आवश्यक है। उसके बाद भूमिका को आगे बढ़ाते हुए मैं शहरी नियोजन का महत्व बताते हुए और क्या डेटा की आवश्यकता है उसको मैं बताने की कोशिश करूंगा। मैं तत्पश्चात मैं ये भी बताने की कोशिश करूंगा, हालांकि आज के समय में भूस्थानिक और जीआईएस प्रौद्योगिकी इसको और सुदूर संवेदन प्रौद्योगिकी का बहुत ज़्यादा ही इस्तेमाल हो रहा है, विभिन्न क्षेत्रों में उसकी प्रयोग हो रहा है। और ना केवल ये केवल अनुसंधान बल्कि हमारे जो दिन प्रतिदिन की जो दिनचर्या है उसमें भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। तो मैं कुछ अनुप्रयोगों को दिखाने की कोशिश करूंगा और मैं उसके बाद ये भी बताऊंगा किस तरह से आज के युग में इस प्रौद्योगिकी का हमारे हमारी भारत सरकार ने अपनी शहरी और क्षेत्रीय विकास योजनाओं में किस प्रकार को इस प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया जा रहा है। और मैं अंत में ये बताना चाहूँगा कि हमारा जो वर्तमान में जो इसका अनुप्रयोग है उस अनुप्रयोग को आगे बढ़ाने के लिए और क्या-क्या डेटा की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि हम लोग मूलतः हमारे संस्थान का मूलतः जो ध्यान है वो कैपेसिटी बिल्डिंग कैपेसिटी बिल्डिंग की तरफ है, जिसमें हम लोग अनेक तरह के अनुप्रयोग करते रहते हैं और अनुप्रयोगों के द्वारा ही हम अपने जो उसका अध्ययन और बाकी जो प्रक्रियाएं हैं और उसमें हम आगे इसको आपके द्वारा इसको प्रसारित करते हैं। लेकिन भविष्य में किस तरह की डेटा की आवश्यकता होगी उसके बारे में मैं, मैं कुछ प्रकाश डालने की कोशिश करूंगा। सर्वप्रथम।
मैं शुरू करता हूँ कि आज के परिस्थिति में जबकि शहरीकरण बहुत तेज़ी से विकसित हो रहा है, बहुत लोग हमारे ग्रामीण परिवेश को छोड़कर और शहरी क्षेत्रों में प्रवेश कर रहे हैं और प्रवेश करने का कारण भी है, क्योंकि ये माना जा रहा है कि ग्रामीण परिवेश में अभी एम्प्लॉयमेंट जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो कम होती जा रही हैं या हमारा जो सोचना है उस तरह से हमें उतना लाभ प्राप्त नहीं हो रहा है, जिसके बारे में ज़रूर कुछ सोचने की आवश्यकता है। तो वर्तमान में शहरी आबादी बढ़ती चली जा रही है। अब जो शहर हैं, आपको जान का आश्चर्य होगा कि हमारा पृथ्वी का जो भूभाग है, जो जिसमें पानी को छोड़कर उस भूभाग का मात्र चार परसेंट ही शहर में है, मात्र चार परसेंट। लेकिन उसमें वर्तमान में जो आबादी है लगभग अगर आप बात करें तो लगभग चालीस परसेंट तक पहुँच चुकी है। और हमारे देश की बात करें तो 2000 सेंसस, क्योंकि जो सेंसस होता है आपको जानकारी होगी कि सेंसस किया जाता है और इसमें हर एक दशक में एक बार किया जाता है। और उसके जो जनगणना की गई थी 2000 जनगणना ग्यारह की जनगणना के हिसाब से हमारा जो जनसंख्या है, शहरी जनसंख्या है, वो इकतीस दशमलव एक छः है। और आप देखें कि जब हमें आज़ादी मिली थी उस वक्त हमारी जो जनसंख्या थी, शहरी जनसंख्या बहुत कम थी। और वर्तमान में अगर हम बात करें लगभग 20-21 की, तो लगभग ये 34-35 परसेंट तक पहुँच चुकी है। और आने वाले समय में हम ये मान के चल रहे हैं कि और भी बहुत तेज़ी से बढ़ती जाएगी। जब हम शहर बोलते हैं तो शहर किसको कहा जाता है? जब हम न, शहर तो आप मान के चलें कि आप, हम जहाँ हम इस समय वर्तमान में हम लोग स्थित हैं वो शहर, हालांकि आप सकते हो सकता है कुछ लोग, आप लोग गांव से भी इस कार्यक्रम में भाग ले रहे हो, लेकिन <coughs> तो शहर किसको कहा जाता है? <coughs> इसके लिए भारत की जनगणना 2001 में उस पुस्तिका के हिसाब से शहर का एक परिभाषा दी गई है। ये कहा गया है कि शहरी क्षेत्र वो होते हैं जिसमें उच्च जनसंख्या घनत्व होता है, बुनियादी ढांचा उपलब्ध होता है। ये दोनों उच्च घन जो जनसंख्या है वो ग्रामीण परिवेश में होती है, लेकिन उसमें उच्च आमतौर पर जनसंख्या जो घनत्व है बहुत उच्च श्रेणी का नहीं होता है, कुछ ही लोग वहाँ रहते हैं। लेकिन आप जब शहर में आएंगे, एक छोटे से एरिया में, क्षेत्र में बहुत लोग इसमें निवास करते हैं। और ये जो शहर होंगे ग्रामीण बस्तियों को छोड़कर वो शहर होंगे, कस्बे होंगे या न, न, नगर होंगे। और इसके लिए उन्होंने जो भारत की जनगणना 2001 की पुस्तिका है, उस, उसके बाद उन्होंने ये भी कहा है, ये सभी जो शहर होंगे वो वो भी होंगे जिसको द्वारा जिसको नोटिफाई घोषित किया गया है, नोटिफाई या घोषित किया गया है। कैसे घोषित किया गया है? उसको नगर महापालिका बना दिया गया है, नगर पालिका बना दिया गया है, नगर निगम बना दिया गया है, छावनी बोर्ड बना दिया गया है या अधिसूचित नगर क्षेत्र समिति बना दिया गया है, अथवा जिनको नगर के द्वारा उद्घोषित ना किया गया हो बट ऐसे भी अथवा ऐसे भी क्षेत्र जहाँ की न्यूनतम जनसंख्या पाँच हज़ार हो और कम से कम पचहत्तर परसेंट जो आबादी हो वो पुरुष जो आबादी हो वो गैर कृषि कार्यों में संलग्न हो और वहाँ का जो जनसंख्या घनत्व है 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो या एक लाख से ज़्यादा ज़्यादा आबादी हो। तो ये सभी अगर मान मापदंड अगर वो सिद्ध होते हैं तो ऐसे क्षेत्रों को शहर कहा जाता है। अभी क्या हुआ है कि कुछ विगत दो दशकों से ये पाया गया कि जैसे ही आप किसी महानगर में पहुँचते हैं, उस महानगर से पहुँचने से पहले ही आपके मन में ये आ जाता है कि मैं दिल्ली पहुँचने वाला हूँ, मैं मुंबई पहुँचने वाला हूँ। क्योंकि जो शहर की जो एक अवधारणा है वो मुंबई या दिल्ली पहुँचने से पहले ही, अगर दिल्ली की बात करें, जैसे ही आप मेरठ को आप आगे निकल जाते हैं, आपको लग जाता है कि जिस तरह से आपको सड़कों पर लोग या वाहन दिखाई देते हैं तो आपको लगता है कि किसी एक महानगर में आप प्रवेश करने वाले हैं। इसीलिए ये माना गया कि जो बड़े-बड़े जो शहर हैं, केवल उस शहरों को ही एक इकाई ना माना जाए, ऐसा किया जाए उस क्षेत्र, उस बड़े शहर के आसपास जो छोटे जो जो शहर हैं, जो आने वाले शहर, आने वाले समय में उस बड़े शहर का ही एक हिस्सा बन जाएंगे, परोक्ष रूप से या प्रत्यक्ष रूप से, और उनमें किसी न किसी प्रकार से उस बड़े शहर का जो कुछ अवधारणा वहाँ पर प्रवेश कर जाएगी। किस तरह से प्रवेश कर जाएगी कि वो उस छोटे जो आसपास के जो छोटे शहर हैं वहाँ से लोग उस बड़े शहर में या नौकरी करने या कुछ जो वस्तु है वहाँ पर उस वस्तु को ले जा कर के बेचने के लिए या कुछ और अपना कुछ और योगदान देने के लिए अक्सर प्रतिदिन उस बड़े शहर में जाने की कोशिश करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ना केवल वो महानगर, उसके आसपास के जो क्षेत्र हैं जो उस महानगर से प्रभावित हैं, वो भी एक इकाई बनाने की कोशिश करते हैं। तो इसके लिए ये पाया गया कि केवल शहरों का ही विकास ना किया जाए, साथ साथ उस शहर के आसपास जो बड़े छोटे छोटे जो शहर हैं, वो भी एक समूह बनाते हैं। तो इसके लिए दो दशक पहले एक अवधारणा की गई क्षेत्रीय योजन। तो क्षेत्रीय योजन या रीजनल प्लानिंग को भी एक बहुत महत्वपूर्ण माना गया और क्षेत्रीय योजन न केवल शहरों के लिए, बल्कि देखेंगे आप कि जब पहाड़ों में आप जब जाएँगे तो पहाड़ में काफ़ी वर्ग क्षेत्र जो होगा लगभग एक ही जैसा दिखता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो भी लगभग एक हिल एरिया जिसको कहते हैं या पर्वतीय क्षेत्र, वो भी एक इकाई तरह बनाते हैं। जब आप हमारे देश के जब आप ईस्टर्न घाट्स मतलब कि जब पूर्वी समुद्र तल की तरफ आप पहुँचते हैं तो आप पाएँगे लगभग एक जैसा ही वहाँ पर अवधारणा महसूस होती है। इसी तरह से जब आप पश्चिमी समुद्री तल की तरफ आप जब जाएँगे लगभग एक जैसी ही अवधारणा महसूस होती है आपको, और वहाँ की समस्याएँ भी लगभग एक जैसी ही होती हैं। तो इसलिए शहर हो या अथवा कोई और भी क्षेत्र हो, तो ये पाया गया कि क्षेत्रीय योजन भी एक महत्वपूर्ण प्राण मतलब योजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसीलिए वर्तमान दो दशकों में खासकर शहरी योजन योजन या और क्षेत्रीय योजन दोनों को ही एक समान महत्व दिया गया है। अब ये समझे हम कि हमारे, जैसा मैंने बताया, किस तरह से लोग हमारे गाँव से शहरों में पलायन कर रहे हैं, साथ ही साथ शहरों की अपनी आज अपनी आबादी स्वतः बढ़ती चले जा रही है। और मैंने आपको ये भी बताया कि शहर पूरे जो भूमि क्षेत्र है मात्र चार परसेंट तक ही स्थित है। इसका मतलब ये हो गया कि बहुत छोटे से क्षेत्र में बहुत लोग रह रहे हैं और सभी लोगों की अपेक्षाएँ हैं। अपेक्षाएँ क्या हैं? मुझे एक एक ऐसा छोटा सा क्षेत्र मिल जाए जहाँ पर मैं अपना निवास बना सकूँ, जहाँ पर उस निवास के आसपास मुझे वहाँ पर सारी सुविधाएँ प्राप्त हों, मैं वहाँ पर अपने बच्चों को स्कूल भेज सकूँ और अच्छा स्वास्थ्य जो सेंटर है वो ऐसी इकाइयाँ भी आसपास हों जो इमरजेंसी में किसी व्यक्ति को स्वास्थ्य का भी लाभ मिल सके। तो इसका मतलब ये हुआ कि बहुत बड़ा हमारे सामने चैलेंज है कि शहरों की आबादी बढ़ती चली जा रही है और आबादी बढ़ते बढ़ते उसके कारण जो हमारे जो संसाधन हैं उस पर भी उसका लोड बढ़ता चला जा रहा है। इसका मतलब है ये है कि हमें एक ऐसा योजन करना है कि जैसे हमारे जो शहरी क्षेत्र में जो हमारे निवासी हैं, शहरवासी हैं, वो एक अच्छा जीवन यापन कर सकें, उनको तमाम सुविधाएँ उपलब्ध हों और साथ साथ एक उनके लिए सारी उनका जो स्वास्थ्य है और दूसरी जो सुविधाएँ हैं उनको आसपास ही मिल सके। तो इसीलिए ये पाया गया कि जैसा मैंने आपको पहले बताया कि सन 2011 का जो जनगणना की गई थी, हमारी शहरी जनसंख्या इकतीस दशमलव एक छः थी, जो 2021 की जनगणना अभी भी होनी बाकी है, बट ऐसा लेकिन ऐसा पाया जा रहा, मतलब सोचा जा रहा है कि हो सकता है कि लगभग ये चौंतीस से पैंतीस परसेंट से उससे ज़्यादा हो जाए और आने वाले समय में ये जो जनसंख्या है 2050 या 2060 के आसपास ये लगभग 50-60 परसेंट तक पहुँचने वाली है। क्योंकि हमारे आप लोग समझते होंगे जो शहरी नियोजन में जो लोग कार्य कर रहे हैं, आपको मालूम होगा कि शहर जनसंख्या को प्रोजेक्शन करने के लिए अनेक तरह तरह की अवधारणाएँ हैं, जिसको ज्योमेट्रिक इंक्रीज या अरिथमेटिक इंक्रीज जैसी अवधारणाएँ हैं, जिसको इस्तेमाल करके हम भावी जनसंख्या का भी हम अनुमान लगा सकते हैं। तो ऐसा ही अनुमान लगाया गया है कि जिस तरह से शहरी जनसंख्या बढ़ती चली जा रही है तो उससे हमें अच्छे योजन की ज़रूरत है, जिससे बहुत और समस्याएँ और उसका समस्याओं का न, उसको निराकरण या उसका न्यूनतम उसको न्यून किया जा सकता है। अब ये समझें कि जिस तरह से शहरीकरण बढ़ता चला जा रहा है, वर्तमान में हम लगभग चौंतीस या पैंतीस परसेंट है, आने वाले समय में ये जो जनसंख्या है, शहरी जनसंख्या है, ग्रामीण जनसंख्या को क्रॉस करने वाली है, आगे बढ़ने वाली है। तो सोचिए कि वो चार या पाँच या छः परसेंट पे लोग आधी आबादी रहेगी और बाकी क्षेत्र में पूरी बाकी बची आबादी रहेगी। तो किस तरह से इतने छोटे अगर क्षेत्र में इतने लोग रहेंगे तो कितना बड़ा हमारे जो नगर महापालिकाएँ हैं, पालिकाएँ और नगर निगम हैं, ये सब जो संस्थाएँ हैं, इनके लिए कितना बड़ा चैलेंज है। कि वो चैलेंज ये है कि आबादी बढ़ रही है, तो सोचिए कि हमारे शहर से जो हमारे घरों से जो कूड़ा निकलता है, वो जो कूड़ों का निस्तारण कैसे किया जाए। हमारे घर में जो पानी आता है, जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी, हमारे पड़ोस में घर बन गया तो जो हमारे घर में जो जल की आपूर्ति, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो वो हम तो सोचेंगे कि हमें पूरा मिलना चाहिए, लेकिन जो नियोजन में लोग जो कार्य कर रहे हैं उनके लिए कितना बड़ा चैलेंज है। लेकिन साथ साथ ये भी मान के चलें कि जो शहरों में जो शहरों का फैलाव हो रहा है और शहरों की आबादी बढ़ रही है, ये भी एक ऐसा प्रोसेस है जिसको आप नियंत्रण शायद ही कर पाएँ, क्योंकि उसका कारण ये है कि आ, किसी भी देश का उसका जो इकॉनमी होती है वो इकोनॉमी बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। और आप समझ जानते होंगे कि इकोनॉमी को समझने के लिए जीडीपी, जिसको हिंदी में सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है, उसका बहुत ज़्यादा एक एक ऐसा ये इकाई है कि जीडीपी जो है बहुत उच्च रहना है, तभी उस देश को हम कहते हैं कि विकसित है या विकासशील है या उस देश में किसी प्रकार का आर्थिक संकट आने वाला है। तो इसलिए शहरों का किसी भी देश में उस शहरों का और उस जगह पे उद्यमों का, कृषि, भारत एक कृषि प्रधान देश है, हम सब जानते हैं, लेकिन शहर और जो उद्यम है किसी भी देश के सरेकुल सकल घरेलू उत्पाद और उसकी इकोनॉमी में बहुत बड़ा उत, उत, उसका योगदान है। ये पाया गया है कि सकल शहर और जो उद्यम है देश के जो सकल घरेलू उत्पाद है लगभग पचहत्तर परसेंट उसमें वो कंट्रीब्यूट करते हैं, उनका योगदान है। इसका मतलब ये हुआ कि जो शहरीकरण है एक ऐसी प्रक्रिया है जो अविरत चल रही है और शायद चलती ही रहेगी, क्योंकि जब हम इकॉनमी की बात करेंगे तो हम कहेंगे कि भाई हमें तो इकॉनमी के बारे में ही उसको प्राथमिकता देनी है। साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि जो शहरवासी हैं वो ऐसा इस तरह से सुविधाओं को प्राप्त करें और ऐसा ही वो सोचें कि उनके द्वारा जो उत्कर्षण हो रहा है या उनके द्वारा जो कूड़े का उत्पादन हो रहा है वो न्यूनतम कैसे किया जाए। अब जब शहरीकरण हो रहा है तो साथ साथ उनके शहरीकरण के बढ़ते बढ़ते साथ साथ ही जो मूलभूत ढांचा है वो भी बनाने की ज़रूरत है। अब आप सोचिए कि जिस क्षेत्र में रह रहे हैं आप, उसमें और ज़्यादा घर तो बन गए, क्या उसमें नई पाइपलाइन आई, क्या उसमें नए पार्क आए, क्या नए और चीज़ें आई, क्या रोड और चौड़ी हुई? तो इसका मतलब ये हुआ जो मूलभूत ढांचा है उसको और भी बनाने की और सक्षम करने की आवश्यकता है। तो इस तरह सोचें कि एक इसी तरह से अगर हम एक सोचें कि किस तरह से मतलब ज़रूरत पड़ेगी सुविधाओं को बढ़ाने के लिए, तो लगभग शिकागो शहर के बराबर, उसके आयाम के बराबर एक नए शहर को हर साल बनाने की आवश्यकता है, जिससे हम वर्तमान शहर की आवश्यकताओं को भविष्य में उसको हम सक्षम बना सकें। अब जैसे मैंने बताया कि शहर शहरीकरण वो एक ऐसी प्रक्रिया है को आ, हो सकता है कि वो अविरत चलती रहे। तो उसमें अब तो करें तो क्या करें, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो शहर है वो हमारे सकल घरेलू उत्पाद में एक महत्वपूर्ण योगदान कर रहे हैं। और साथ ही साथ जो शहर में जो वासी हैं, निवासी हैं, जो कहीं और क्षेत्र से आए हैं, वो एक खींचने के कारक भी हैं। मैं इसको इस तरह समझाने की कोशिश करूँगा कि कोई व्यक्ति कहीं किसी और स्थान से अगर शहर में प्रवेश करता है और उसको रोजगार के साधन मिल जाते हैं, तो वो अपने रिश्तेदारों को और अपने मित्रों को ये बताता है कि आप भी इस शहर में पधार सकते हैं और आपको भी उस यहाँ पर रोजगार के साधन मिल जाएंगे। आप अपनी वर्तमान जो अपनी जिस तरह से आपका आर्थिक संसाधन है और वो उससे बेहतर हो जाएगा। इस तरह से एक पुल फैक्टर पुल फैक्टर हो का विकास हो जाता है और शहर की आबादी बढ़ती है। लेकिन जब ये शहर की आबादी बढ़ती है तो उसमें क्या होता है, भीड़ भाड़ बढ़ती है, बुनियादी ढांचों की अपर्याप्तता हो जाती है, खुली जगह कम हो जाते हैं, मलिन बस्तियां बढ़ जाती हैं और विभिन्न तरह के संसाधन जैसे कि पीने के पानी, बिजली, कूड़ा वगैरह और पर्यावरण, सबसे महत्वपूर्ण है कि पर्यावरण की जो गुणवत्ता उस पर भी प्रभाव पड़ता है। इस अब इस इस हेतु अब करें हमें कुछ ऐसे प्रयास करने होंगे कि जैसे इन सब समस्याओं को देखने के लिए, समझने के लिए और उसके निराकरण के लिए हम क्या कर सकते हैं। इस समस्या को समझते हुए भूस्थानिक जो प्रौद्योगिकी है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, किसी भी जगह का शहरी नियोजन के लिए विभिन्न प्रकार की डेटा की आवश्यकता पड़ती है। किस तरह का डेटा की आवश्यकता पड़ती है? जो शहरी नियोजन में जो आ, हमारे जो आ, इस कार्यक्रम के प्रतिभागी हैं, जो संलग्न हैं, वो अच्छी तरह समझते होंगे कि हमें तमाम तरह के नक्शों की जरूरत पड़ती है कि भाई हम ये जानना चाहते हैं वर्तमान में स्थिति क्या है। वो नक्शे क्या होंगे? नक्शे होंगे कि कहाँ पर किस तरह की बिल्डिंग बनी हुई है और शहरों का फैलाव कहाँ तक है। तभी तो हम जान पाएंगे कि वहाँ पर शहरों तक यहाँ यहाँ तक फैलाव है और शहरों का घनत्व कितना है और उस शहर में रोड कहाँ तक है और रोड की प्रकृति क्या है, उस शहर में वर्तमान में पानी कहाँ तक जा रहा है, पानी कहाँ नहीं मिल रहा है, कहाँ पर वहाँ पर जो नहरें हैं और जो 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 शहर घरों से खराब मतलब जो पानी खराब आ रहा है उसका निस्तारण के लिए क्या सुविधाएं हैं, कूड़े के निस्तारण के लिए क्या सुविधाएं हैं, ये सब चीज़ों के लिए हमें तमाम तरह की डेटा की आवश्यकता पड़ती है। तो ये सारे जो डेटा हैं ये भौतिक पैरामीटर कहलाते हैं। अब तो भौतिक पैरामीटर क्या हम सुदूर संवेदन से प्राप्त कर सकते हैं? हाँ, काफ़ी हद तक इसको प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन आप ये थोड़ा जानने की कोशिश करें कि सुदूर संवेदन एक ऐसी प्रक्रिया है कि जो आपको, जो हम आँखों से देखते हैं या पारंपरिक सर्वेइंग मेथड से जो हम निकालने की कोशिश करते हैं, वो उसको और सुचारी और उसको सरलीकरण कर देती है। कैसे सरलीकरण कर देती है? इस तरह से अगर आप आँखों से देखते हैं तो आप केवल देख पाते हैं, उससे आप नक्शे नहीं बना पाते और हमें नियोजन के लिए नक्शों की आवश्यकता है। अब आपको नक्शे बनाने पड़ेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सर्वेइंग के लिए जो तरह तमाम तरह के उपकरण हैं उनको आप लगाएँगे, लेकिन आप ये भी समझते हैं कि सर्वेइंग जब आप करेंगे तो कितना समय लगता है इसमें। तो अगर आप ये हमने जो देखा, हमने जो सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया और जो सुदूर संवेदन की जो प्रक्रिया है सबको सम्मिलित करके हम एक बेहतर डेटा प्राप्त कर सकते हैं और इसके द्वारा हम शहरी नियोजन और सुचारू रूप से कर सकते हैं। अब हमने सब डेटा प्राप्त कर लिया है। शहरी नियोजन के लिए और भी आगे बहुत तकनीकी और सोच की आवश्यकता होती है। क्या होती है? हमें कानूनी ढांचा भी बनाना होता है, अंग्रेजी में जिसको कहते हैं पॉलिसी। और उस पॉलिसी के अंतर्गत हम कहते हैं कि मास्टर प्लान, मतलब हर एक जो विकसित जो शहर हो रहे हैं, विका जो शहर आज तेज़ी से बढ़ रहे हैं, उसमें एक मास्टर प्लान होता है। मास्टर प्लान क्या होता है? वो ये बताता है कि इस जगह, शहर की इस जगह में आप अपना घर बना सकते हैं और इस जगह पे आप स्कूल खोल सकते हैं, इस जगह पर आप एक अपना उद्यम शुरू कर सकते हैं। आप ऐसा नहीं है कि उद्यम और अपना जो इंडस्ट्री है कहीं भी आप लगा लें, क्योंकि इंडस्ट्री से जो उत्सर्जन होगा वो आसपास के जो निवासी हैं उससे उत्सर्जन से वो प्रभावित ना हो, ये भी तो हमें एक जिम्मेदार नागरिक के लिए सोचना है, तो ये भी बहुत आवश्यक है। अब आपने पॉलिसी बनाई तो जो नियोजन में जो प्राधिकारी है वो बैठते हैं और उसकी एक पॉलिसी या कानूनी ढांचा बनाने की कोशिश करते हैं। उस ढांचा बनाने के लिए उसके बाद जब हम नियोजन के लिए नक्शे हैं तो नक्शे जो हमें आते हैं, सॉरी माफ़ करेंगे, तो इसके बाद जो हमें नक्शे मिल गए, हमें जो विभिन्न प्रक्रियाओं से सुदूर संवेदन या अथवा दूसरी प्रक्रियाओं से हमें नक्शे मिल गए, और उसके बाद हम कहते हैं कि हम प्लान नियोजन करेंगे। अब जब हम नियोजन करते हैं तो नियोजन हम किसके लिए करते हैं? भारत भारत देश हमारा लोकतांत्रिक देश है, तो हम नियोजन अपने निवासियों के, अपने नागरिकों के लिए करते हैं। तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि जो वर्तमान में हमारे शहर में वर्तमान में जो अच्छी अति संसाधन वाले जो प्रकृति के जो लोग हैं वो कहाँ रहते हैं, वो लोग कहाँ रहते हैं जो समाज में विभिन्न सुविधाओं से वंचित हैं। तो ऐसे सारे जो सामाजिक समझ है वो हम ग्राउंड में जाकर और लोकल हम लोगों से समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हम उसी शहर में रहते हैं, काफ़ी हद तक हमें मालूम रहता है। लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ऐसे कुछ जानकारियाँ हमें परोक्ष रूप से हमें सुदूर संवेदन के जो चित्र प्राप्त होते हैं उससे भी हम प्राप्त कर लेते हैं कुछ हद तक, लेकिन ऐसा नहीं कि सारी चीज़ें हमें सुदूर संवेदन से मिल जाती हैं। अब उसके बाद ये हो गया कि अब आपने नियोजन कर लिया, हमने सड़कें बना ली और हमने पानी के संसाधन जो म्यूनिसिपल जो सप्लाई है उसका भी प्रबंध हमने कर लिया। अब प्रश्न ये उठता है कि सारी जो सुविधाएँ इनको संचालन भी तो करना है, इसको हमें चलाना भी है और उनका हमें मेंटेनेंस भी तो करना है। तो इसके लिए हमें वित्तीय प्रबंधन भी करना होता है और इसके लिए हमें कराधान कराधान भी हमें करना होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो शहर के निवासी हैं उनसे हम कहते हैं कि भाई आप कुछ लोग इसमें अपना योगदान, चाहे वो गृह कर या जल करके या बिजली आप लोग जो इस्तेमाल कर रहे हो उसके द्वारा आप अपना योगदान दो, जिससे शहर में जो आपको सुविधा है वो आपको प्राप्त की, आपको उपलब्ध कराई जा सके। आपको जान के आश्चर्य होगा या आपको जानकारी भी होगी, इस कराधान के लिए भी वो सुदूर संवेदन तकनीक का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आज का जो व्याख्यान है मेरा इसी सब चीज़ों को आपको बताने के लिए है। और अब हम क्या करते हैं कि सुदूर संवेदन में जब हमारी इस तरह की जो ऊपर जो आप चित्र देख रहे हैं जो उपग्रह के द्वारा ली गई हैं, तो उस तरह के जब हमें चित्र प्राप्त होती हैं तो अब इसमें हम देख रहे हैं कि हमें तमाम तरह की उसमें आकृति दिख रही है। तो इस सब आकृतियों को हम समझने के लिए हम तमाम तरह के तकनीक का इस्तेमाल करते हैं और वो तकनीकें जो होती हैं मैनुअल होती हैं या मशीन द्वारा प्रसंस्करण किया जाता है। मतलब कि आप मैनुअली निकाल सकते हैं या उसको कंप्यूटर के द्वारा भी निकाला जा सकता है। लेकिन थोड़ा हमें समझना होगा कि कंप्यूटर वही चीज़ें निकाल सकता है जो हम कंप्यूटर को बताएँ। इसका मतलब ये हुआ क्यों कि मानव मस्तिष्क के बराबर कंप्यूटर तो शायद ही पहुँच पाएगा, इसलिए शहर को समझने के लिए मानव मस्तिष्क जो बता पाएगा, हो सकता है कि कंप्यूटर ना बता पाए, या अगर बता भी ले तो हमें उसके लिए उसको ट्रेन करना होगा। तो इस तरह से दो प्रक्रियाएँ होती हैं जिससे हम सुदूर संवेदन के चित्रों के द्वारा हम हम जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि जानकारियाँ प्राप्त कैसे होती हैं। मैं इसमें आपसे ये जानना चाहूँगा, हालाँकि आप हम और आप एक दूसरे को देख नहीं पा रहे हैं, हालाँकि मैं महसूस कर पा रहा हूँ आपको, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जब किसी भी क्षेत्र में वहाँ पर जो वनस्पति है वो वनस्पति हरी क्यों दिखाई देती है, वहाँ का जो जल है वो नीला क्यों दिखाई पड़ता है, वहाँ के जो पृथ्वी है मतलब वहाँ की जो मृदा है वो भूरी, लाल, काली या अन्य रंगों में, वर्णों में क्यों दिखाई देती है? वो इसलिए दिखाई देती है क्योंकि जब सूरज की रोशनी जब उस धरा पर पड़ती है और उस वस्तु के किस तरह से वो जो विकिरण है, कितना वो परावर्तन होता है और कितना अवशोषण होता है, उसके और उस जो वस्तु है उसका अपनी प्रकृति क्या है, उसके हिसाब से वो पत्ती हरी दिखाई देती है और पत्ती और पानी नीला दिखाई देता है। पत्ती हरी इसलिए दिखाई देती है कि वो हरे वर्णक्रम में वो उसको रिफ्लेक्ट कर देती है, वो उसको परावर्तित कर देती है, लेकिन बाकी वर्ण वर्णक्रम में वो उसको अवशोषण कर लेती है। इसी तरह से जो जल है वो नीले कल नीले वर्णक्रम वर्ण को वो परावर्तित कर देता है और बाकी वर्णक्रम को वो एब्जॉर्ब कर लेता है या अवशोषण कर लेता है। इसीलिए यही जो प्रक्रिया है, यही प्रक्रिया को ही हम इसी के द्वारा सुदूर संवेदन से जो चित्र प्राप्त होते हैं, ऐसे जो चित्र प्राप्त होते हैं उसके द्वारा ही इन दोनों चाहे वो छवि प्रक्रिया व्याख्या हो या मशीन प्रसंस्करण हो, ये हम परावर्तन जो कर्व वक्र दिखाई दे रहा है, जिसको अंग्रेजी में हम रिफ्लेक्टेंस कर्व कहते हैं, इसके द्वारा हम विभिन्न प्रकार की जो भूमि व वस्तुएँ हैं और प्रक्रियाएँ हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर ये जल है तो देखें तो अगर वो नीला वर्णक्रम है, नीला रंग है, तो वो बहुत ज़्यादा वो वहाँ से परावर्तित करेगा। लेकिन जैसे जैसे वर्णक्रम में उसका तरंग दैर्ध्य बढ़ता चला जाएगा तो वो उसका जो परावर्तन है न्यूनतम पहुँचता चला जाएगा। लेकिन यही अगर वो वनस्पति है तो क्या होगा कि वो हरे में तो बहुत ज़्यादा परिवर्तित करेगी, लेकिन अगर वो नीला है और वो लाल है वो बहुत कम परावर्तित करेगी। इसीलिए वनस्पति हमारी आँखों को हरी दिखाई देती है। लेकिन हमारी आँखें तो केवल जो ऑप्टिकल रेंज है, मतलब कि नीला, हरा और लाल, और इसके जो बाकी जो वर्णक्रम है वही देख पाती। इससे ज़्यादा अगर तरंग दैर्ध्य हो जाता है तो वो उसको नहीं देख पाती है। लेकिन हमारे जो उपग्रह हैं उसमें ऐसे भी सेंसर लगे होते हैं जो उससे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य की भी जो भी वस्तुएँ देखी जा सकती हैं उनको भी देख लेते हैं। तो क्या होता है, अगर वनस्पति की बात करें तो अगर हम नियर इंफ्रारेड में चले जाएंगे, मतलब कि जिसका तरंग दैर्ध्य दशमलव सात, शून्य दशमलव सात से ऊपर हो जाता है उसको इंफ्रारेड कहा जाता है। तो, तो शून्य दशमलव सात से ऊपर जब चला गया तो उसमें क्या होता है कि पत्तियों में कुछ ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जिसके कारण बहुत ही उच्च कोटि का परावर्तन हो जाता है। तो इसके अनु, अनुरूप अब आप देखें तो किसी भी आ, किसी शहरी क्षेत्र में होगा क्या, वहाँ पर पेड़ होंगे, वहाँ पर घास होगी, वहाँ पर इमारतें खड़ी होंगी। अब ये जो इमारतें खड़ी हैं वो एक एक व्यक्ति का अपना छोटा सा घर होगा या होगा कि मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होगी। तो क्या होगा, या सड़कें हैं या इसी प्रकार की विभिन्न प्रकार की निर्मित इकाइयाँ हैं। तो क्या होगा कि हर एक जो वनस्पति है और शहर में जो जल जल है, शहर में नदी नाले हैं, शहर में जो बिल्डिंग है, हर एक जो वस्तुएँ हैं, हर एक जो सर्फ जो सरफेस में वस्तुएँ हैं, हर एक अपना अपना अलग अलग प्रकार से परावर्तन करेंगी। तो अब आप देख रहे हैं ना इसमें कि हर एक वस्तु अलग तरह की दिख रही है। ये देख रहे हैं आप इसको, तो ये अलग तरह से दिख रही है, ये अलग तरह से दिख रही है, ये अलग तरह से दिख। इसी प्रकार से हम हर एक वस्तु को देखते हुए और इस परावर्तन कर्व को समझते हुए हम उस वस्तु का कैरेक्टरिस्टिक, उसकी प्रकृति समझने की कोशिश करते हैं। अब हम समझेंगे कि इस तरह का हमें जब चित्र प्राप्त हो गया है तो अब चित्र से निष्कर्ष क्या निकालें। अगर हम छवि व्याख्या की दृष्टि से देखें तो आप समझने की कोशिश करें कि देखें आप कि ये जो क्षेत्र है, चार प्रकार के क्षेत्र हैं, ये किसी भी शहर में हो सकते हैं। तो आप देखें तो क्या हो रहा है कि ये देखें कि ये मुख्य सड़क है, इस मुख्य सड़क से छोटी सड़क निकल रही है, इस छोटी सड़क से और छोटी सड़क निकल रही है, लेकिन इसमें घनत्व जो निर्मित इकाइयाँ हैं, बिल्डिंग्स हैं, और यहाँ पर आपको एक ओपन स्पेस या पार्क जैसा क्षेत्र भी दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। अब आप आएँगे तो ये जो क्षेत्र है ये भी आप देखें सब कुछ बड़ा व्यवस्थित, जैसा यहाँ व्यवस्थित है वैसा यहाँ भी व्यवस्थित है, लेकिन घनत्व कम है। अब आप नीचे चले आए तो दो जो क्षेत्र हैं देखें आपकी यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर अव्यवस्थित है, तितर बितर सा सब कुछ है। इसका मतलब जब हम कहते हैं कि नियोजित और अनियोजित, तो अब आप समझ जाएँगे कि इतने से ही आप चार चित्रों को देख समझ सकते हैं कि ऊपर के जो जो चित्र हैं वो नियोजित प्रकृति को बता रहे हैं और नीचे के जो दो चित्र हैं वो अनियोजित प्रकृति को बता रहे हैं। उसी तरह से जो जनसंख्या का जो घनत्व है, बाएँ तरफ के जो जो दो चित्र हैं वो दिखा रहे हैं कि उच्च घनत्व है और दाएँ तरफ के जो दो चित्र हैं ऊपर नीचे वो दिखा रहे हैं वो कम घनत्व के क्षेत्र हैं। बिल्कुल आप समझ लिए आप कि देखें किस तरह से हम उपग्रह के चित्रों से किस तरह से हम जानकारियाँ प्राप्त करते हैं। फिर हम कहते हैं कि शहर का जो चित्र दिख रहा है उपग्रह से प्राप्त, उसमें अल, अलग-अलग तरह से दिखाई देता है। पहले ये देखें, सबसे पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये देखें क्या दिखाई दे रहा है, एक रोड जा रही है, रोड के तरफ दोनों तरफ आपको छोटे-छोटे से सारे घर दिख रहे हैं, तो ठीक है। अब आप इस चित्र को देखिए, यहाँ पर क्या है कि हरियाली बहुत है, हरियाली के साथ-साथ यहाँ पर जनसंख्या है जहाँ पर घर बने हुए हैं, एक नदी जा रही है और एक आपको किसी संस्थान जैसा ही कुछ आपको एक भूभाग दिख रहा है, क्योंकि जो भू कवर है, आवरण है, उपग्रह चित्र आपको आवरण के बारे में जानकारी देता है, आपको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और लेकिन उसका इस्तेमाल किस तरह से कर रहा है, हम जो मानव हैं उसका इस्तेमाल किस तरह से कर रहे हैं, जो उसको कहते हैं लैंड यूज़, तो इस्तेमाल किस तरह से कर रहे हैं वो जानकारी काफ़ी हद तक हमें ग्राउंड से ही मिलती है और जो उपग्रह क्षेत्र भी हमें थोड़ा बहुत जानकारी देता है। तो ये जो क्षेत्र है ये देहरादून शहर में स्थित भारतीय वन अनुसंधान क्षेत्र है, जिसको फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहलाता है। अब थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं। ये देखें कि एक ऐसा क्षेत्र दिख रहा है जिसमें एक कुछ पानी बह रहा है। अब ये जो पानी है ये कोई नदी या नाला नहीं है। अगर ये नदी या नाला होता ये पूरा ओर छोर से होता, मतलब कि नदी यहाँ से पूरी आती यहाँ निकल जाती। इसका मतलब ये हुआ कि एक छोटा सा ये नाला है और नाले में जो पानी का जो प्रवेश है ये यहाँ पर कोई ऐसी निर्मित इकाई है जिससे पानी यहाँ छोड़ा जा रहा है। आप समझ गए, बिल्कुल आप समझ गए, ये एक ऐसी निर्मित इकाई है जहाँ कोई उद्यम चल रहा है। अब आप इसको समझने की कोशिश करिए। ये जो क्षेत्र है ये ऐसा है जिसमें रेलवे लाइन जा रही है पूरा। ये रेलवे का जो यार्ड कहते हैं ना, वो यार्ड है ये। और यार्ड में अगर आप उसको और थोड़ा सा जूम करके देखने की कोशिश करें तो आप पाएंगे कि रेलवे जो ट्रेन है वो भी खड़ी हुई है। अब आप इसको थोड़ा देखने की कोशिश करिए, इसको और इसको देखने की कोशिश करिए, दोनों में फ़र्क है। मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप दिल्ली में पालिका बाज़ार गए हुए हैं या आप ऐसे कनॉट प्लेस को आपने देखा हुआ है? कनॉट प्लेस में आप देखा होगा आपने कि उसमें जो रोड है घूम करके एक उसका केंद्र है, वो चारों तरफ घूम करके जा रही है। अगर ऐसे क्षेत्र हो गए तो इस तरह के अगर आप क्षेत्र देखेंगे तो इस तरह से आपको व्यवसायिक दिखेगा, जिसमें कहीं पर कनॉट प्लेस होगा। हालांकि कनॉट प्लेस का चित्र नहीं ही है, लेकिन लगभग इसी तरह से दिखाई देगा कि जहां पर कुछ व्यवसायिक है और चारों तरफ उसके आसपास दुकानें बनी हुई हैं और एक रिंग सी रोड बन रही है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे, थोड़ा सा हमें ध्यान देने की ज़रूरत है और ऐसे ही।
भ्रम को दूर करने की आवश्यकता है, जिसको हम हम चले जाते हैं, फील्ड करते हैं, हम ग्राउंड में जाते हैं, क्योंकि लगभग एक जैसा ही दिखाई दे रहा है, ये भी ये भी, तो हम कहेंगे कि ये तो भाई ये तो कनॉट प्लेस हो गया, लेकिन ये जो क्षेत्र है ये हो सकता है, हालाँकि ये है नहीं, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जैसा कोई क्षेत्र है जिसमें बीच में एक ऑडिटोरियम बना हुआ है और उसके आसपास लोगों की बैठने की जगह है और इस तरह से एक बहुत बड़ा ऑडिटोरियम है, सभागार है या कुछ और है। इस तरह से हम किसी भी भूमि क्षेत्र जो शहरी है उसके बारे में हम जानकारी उपलब्ध कराने और समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, हम आगे बढ़ते हैं तो पूरी जो शहरी नियोजन है, उन नियोजन में इस प्रकार के डेटा की आवश्यकता होती है। और मैंने आपको ये भी समझाने की कोशिश किया कि किस प्रकार से हम सुदूर संवेदन का जो चित्र है उसको हम प्राप्त करके और उस क्षेत्र की जानकारी हम अपने ही कंप्यूटर पे प्राप्त करने की कोशिश करते हैं और उसके द्वारा हम मैप बना सकते हैं। और मैप, यही मैप जो है, जो ध्यान रखें ये स्केच नहीं है, टू द स्केल मैप है और उसको विभिन्न प्रकार की जो नियोजन की प्रणाली है, जिसको हम अगर हम एक बृहत रूप में देखें तो पूरे अगर हमें देश के बारे में बनाना है या किसी राज्य के बारे में बनाना है या कुछ राज्य के बारे में बनाना है या एक शहर से बड़े किसी को बनाना है, इसको हम कहते हैं क्षेत्रीय योजन, जैसे दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्र। उसके अलावा अब केवल हमें केवल दिल्ली में किसी एक क्षेत्र की योजन करना है तो इसको कहते हैं विकास योजन। लेकिन हम दिल्ली में ही किसी एक छोटे क्षेत्र की हमें करना है तो इसको कहते हैं स्थानीय क्षेत्र योजन। लेकिन दिल्ली में और भी बहुत और छोटे, बहुत ही छोटे, केवल कनॉट प्लेस या केवल चांदनी चौक का ही अगर हमें करना है तो इसको कहते हैं विशेष प्रयोजन योजन। तो इस तरह से हम जानकारी प्राप्त करते हैं। इस तरह का जो एक हायरार्की है, ये नियोजन प्रणाली है, इस नियोजन प्रणाली का बहुत बड़ा इसका एक योगदान है। क्यों योगदान है? क्योंकि इसका जब हम पूरे राज्य की करेंगे हम पचास हज़ार स्केल पे लेंगे, लेकिन जब हम कहेंगे केवल हमें केवल चांदनी चौक का करना है तो हम one is to one thousand scale पर करेंगे, एक केवल बहुत ही उच्च स्तर का होगा। तो उसमें क्या होगा कि अभी मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि जब हम पूरे राज्य स्तर पर कह रहे हैं तो दिल्ली पूरा शहर एक ही पॉलीगन में आ जाएगा। लेकिन जब हम उससे ज़्यादा जब हम आ, श, आ, किसी जिला स्तरीय योजन की बात करेंगे तो हम कहेंगे या स्थानीय स्तर पर बात करेंगे तो हम कहेंगे वो ग्रामीण है, आवासीय है, औद्योगिक है, वाणिज्यिक है और या मनोरंजन है। उससे उच्च स्तर पर जब हम जाएंगे तो हम कहेंगे उच्च वृद्धि का क्षेत्र है, मध्यम वृद्धि का क्षेत्र है। इस प्रकार से हमारी जो जानकारी है उसका उसे हमें ज़्यादा जानकारी चाहिए होती है, क्योंकि इस तरह से जानकारी, जितनी जानकारी मिलेगी हमारा नियोजन उसी तरह से होगा और हमारी आवश्यकताएं जो है उस तरह से हम इसको निष्पादन कर पाएँगे। तो इस तरह से अब आप ये आ, बताने के बाद अब मैं बहुत ही संक्षिप्त रूप में विभिन्न प्रकार के जो अनुप्रयोग हैं, बहुत तरह के आज के समय में आप अगर आप अनुसंधान के क्षेत्र में हैं तो आप लोग अच्छी तरह से समझते होंगे कि तमाम जो गूगल स्कॉलर है या ऐसे ही जो हमारे जो इंटरनेट में जब आप सर्च करते हैं तो आपको बहुत ऐसी अनुप्रयोग मिलेंगे जिससे आप पाएँगे कि आज हमारे शहरों के लिए एक बेहतर योजन बनाने के लिए लोग क्या-क्या जो अनुसंधान करता है और हमारे जो शहरी योजन में किस तरह से उसका समावेश हो रहा है। हमें बहुत ही आवश्यकता और ये हो भी रहा है कि अनुसंधान से हमारे जो जो ज्ञान प्राप्त हो रहा है, ये ज्ञान हमें जो नियोजन में जो हमारे प्रोफेशनल्स, जो व्यक्ति जो इसमें लिप्त हैं, वो उनको इससे लाभ प्राप्त हो। अगर वो लाभ उनको प्राप्त होगा तो हमारे जनमानस को भी इसका लाभ प्राप्त होगा। तो यही मैं कुछ ही, बिकॉज़ समय बहुत ही संक्षिप्त, अब ज़्यादा समय बचा नहीं है, तो मैं थोड़ा सा तीव्र गति से इन सब सारे अनुप्रयोग को मैं दिखाना चाहूँगा। पहला, सबसे पहला है, और किसी भी नियोजन को शुरू करने से पहले हमें उस जगह का भूमि उपयोग बताना होता है। तो मैंने पहले ही आपको बता दिया है दो स्लाइड पहले कि किस तरह से भूमि उपयोग निकाला जाता है। ये देहरादून शहर का एक क्षेत्र है रेस कोर्स, और रेस कोर्स में हमने ये निकालने की कोशिश किया है कि लोग कहाँ रहते हैं, कहाँ पर लोग अपना व्यवसाय करते हैं, कहाँ पर लोग अपनी धार्मिक प्रक्रियाओं के लिए जाते हैं, कहाँ पर लोग अपने शिक्षा शिक्षात्मक गतिविधियों के लिए बच्चे कहाँ जाते हैं, कहाँ पर सड़कें उपलब्ध हैं, इस सारी की मैपिंग की गई है। जब ये मैपिंग कर ली गई है तो साथ-साथ हमें यह भी समझने की ज़रूरत है कि शहर फैल रहे हैं, तो क्योंकि जो उपग्रह का जो चित्र है एक बहुत अच्छा है कि कहीं किसी भी जगह आप जाते हैं और किसी से पूछते हैं कि भाई ये जो आप रह रहे हो इसमें ये जो विकास हुआ है, आसपास के जो शहर बन गए हैं, ये कब तक कैसे बढ़े, क्या वो उसकी सोच में है लेकिन नक्शों में नहीं है। अब आपको नियोजन के लिए, क्योंकि जब शहरों का फैलाव हो रहा है आपको नियोजन करना है। जब आप नियोजन करोगे तो उसके लिए जो शहरी जो उपग्रह के जो चित्र है वो एक बहुत उपलब्ध और बहुत ही एक अच्छा एक माध्यम है जिसके द्वारा हम पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी क्षेत्र को उपग्रह लगातार उसको देखता चला जा रहा है। तो इस तरह से आप मान ले, आप जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि 80 के दशक में शहर का फैलाव कितना था, 90 में क्या था, 2000 में क्या था, 2010 में क्या था, 2020 में क्या था, और साथ-साथ आप ये भी कोशिश कर सकते हो कि 2040 में क्या होगा, 2050 में क्या होगा। इस तरह की जो अवधारणाएं हैं वो भी की जा सकती हैं और इसके बारे में मेरे साथी आपको और विस्तार से आपको बताएँगे। जब आपने यह निकाल लिया कि किसी भी शहर में वहाँ पर रिहायशी क्षेत्र कौन से हैं, वहाँ पर संस्थान में कौन संस्थान संस्थान के क्षेत्र कहाँ पर हैं, उद्यमों के क्षेत्र कहाँ पर हैं और रिहायशी क्षेत्रों में भी कहाँ पर घनत्व ज़्यादा है, कहाँ पर घनत्व कम है। तो जैसा मैंने बताया कि किसी भी क्षेत्र के विकास के लिए वहाँ के लिए कर कराधान भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब तक आप संपत्ति कराधान नहीं करेंगे तो आपको उस क्षेत्र के विकास के लिए धन जो धन कहाँ से मिलेगा? या तो पूरी तरह से सरकार दे और सरकार का आपके पास जो धन होता है वो आम जनता से ही आता है। इसलिए प्रॉपर्टी टैक्सेशन या संपत्ति कराधान के लिए भी रिमोट सेंसिंग का या सुदूर संवेदन का पूरा अनुप्रयोग किया जा सकता है। किस तरह से किया जा सकता है? तमाम तरह के मेथड हैं, जिसको एक जो मेथड बहुत ही पॉपुलर है उसको कहते हैं यूनिट एरिया मेथड। तो यूनिट एरिया मेथड ये कहता है कि किसी भी क्षेत्र में तमाम तरह की जो निर्मित इकाइयाँ हैं उसका आप वर्तमान में स्वरूप देखिए, उसका ये भी देखिए कि वो जो स्वरूप है वो बिल्डिंग बनी कब थी, उसके आसपास रोड की चौड़ाई कितनी है, वो कितनी वो जो वो जो इकाई है वो कितनी घनत्व वाली है, उसके आसपास सुविधाएँ कितनी हैं, वो जो निर्मित इकाई है कितनी पुरानी बनी है। इन सभी जानकारियों को कुछ हद तक आप सुदूर संवेदन से प्राप्त करने की कोशिश करते हैं और कुछ आप जा कर के ग्राउंड में जाते हैं और फिर प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। इस तरह से संपत्ति कराधान में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और भी मैं कुछ आपको जानकारी देना चाहूँगा कि किस तरह से अगर आप किसी भी क्षेत्र में शहरी या ग्रामीण परिवेश में भाई हमारे जो बच्चे हैं, वो जो बच्चे हैं वो जब वहाँ पर स्कूल जाते हैं तो अगर स्कूल अगर बच्चा दस किलोमीटर दूर जा रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि इतना उसका समय चला जा रहा है और उसके जो अभिभावक हैं चिंतित होंगे कि इतनी बच्चा इतना ज़्यादा अगर वो यात्रा करेगा तो उसका समय जा रहा है और साथ ही साथ ही साथ उसकी जो सुरक्षा है वो भी सोचेगा। इसीलिए जो हमारा जो हमारे जो नीति नियंता है हमेशा ये सोचते रहते हैं कि अगर अगला स्कूल बनाना है, अगला अगर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनाना है, अगला कोई भी सुविधाएँ देना है तो वो कहाँ होना चाहिए। तो हम इसी सब तकनीकी को पहले हम क्या कर सकते हैं, वर्तमान उसकी स्थिति, उसकी मैपिंग कर सकते हैं और जो हमारी निम्नावलियाँ हैं उसमें हम निकाल सकते हैं कि अगर बच्चे को एक किलोमीटर चलना है तो कितना एरिया उसमें कवर हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ कोई बच्चा रहता है तो इस बच्चे को बहुत दूर चलना होगा।
इसका मतलब है कि अगला जो स्कूल हो गया या अगली स्वास्थ्य सेवाएँ हो गई या अगला कुछ भी सुविधाएँ हैं, यहाँ पर हमें देना चाहिए, जैसे यहाँ पर जो निवासी हैं वो भी शहरी सुविधाओं को प्राप्त कर सकें। इस तरह से इस तकनीकी का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा सकता है। एक और मैं आपसे आपके ध्यान में लाना चाहूँगा, क्योंकि समय कम है और जैसे मैंने बताया कि वर्तमान में इस प्रौद्योगिकी का जैसे जैसे हम सोचते जा रहे हैं और जैसे जैसे अध्ययन कर रहे हैं, हमें अनेकों अनेक हमें अनुप्रयोग प्राप्त हो रहे हैं। इसी सब का एक और मैं आपकी जानकारी में लाना चाहूँगा कि हम ये मान के चल रहे हैं कि जिस तरह से पर्यावरण प्रदूषण बढ़ता चला जा रहा है, हमें गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत स्रोतों पर ज़्यादा ध्यान देना है। इसीलिए इस गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों में सौर ऊर्जा जो प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, उसका बहुत बड़ा योगदान है। क्या सुदूर संवेदन तकनीक से हम मालूम कर सकते हैं कि मेरे क्षेत्र में या हमारे आसपास एक बृहत क्षेत्र में कितनी ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है? या तो हम लगा दें और उसके बाद हम सोच लें कि हमें कितना मिलना है, लेकिन हम कैसे मालूम करेंगे कि यहाँ पर सौर ऊर्जा कितनी प्राप्त हो रही है? आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा मैं कि ये भी जो गतिविधि है ऑपरेशनल रूप से ये भी इसका अवतरण हो चुका है और हमारे जो नीति नियंता हैं इसको लोग पूरी तरह से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। ये किस तरह से कार्य करती है कि हम किसी भी जगह का बिल्डिंग फुटप्रिंट, मतलब कि अगर रूफटॉप देना है, अगर अपनी छतों पे हमें सोलर लगाना है तो कितना क्षेत्र है और कितनी सौर ऊर्जा उस पर आ रही है, इन दोनों को हम सुदूर संवेदन के द्वारा उसका कंप्यूटेशन कर सकते हैं और हम भी मालूम कर सकते हैं कि इतने क्षेत्र में और इतनी बिल्डिंग है, या अगर उस सौर ऊर्जा के जो प्लांट है अगर उसको सतह पर लगाना है तो इतना क्षेत्र है और इतने सौर ऊर्जा आ रही है तो कितनी सौर ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। तो इसके लिए भी हम इस तकनीकी का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब एक और मैं आपको जानकारी लाना चाहूँगा, शहरी पुनर्विकास। अब ये समझें आप, शहरों का विकास तो हो गया है, अब जब उसमें जनसंख्या का घनत्व बढ़ गया है तो क्या अब जब वहाँ पर तमाम तरह की सुविधाएँ देनी है, क्या किया जा सकता है? बहुत ऐसे एग्जाम्पल्स अब किए जा रहे हैं जहाँ पर सुदूर संवेदन तकनीक से हम इसका अवलोकन कर सकते हैं और नियोजन का जो प्रक्रिया है उसमें भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे आप देखेंगे हमारे देश में अहमदाबाद शहर में एक नदी जा रही है साबरमती। तो साबर हम वहाँ की जो सरकार है उन्होंने ये सोचा कि जो साबरमती जो नदी जा रही है उसका जो वर्तमान में उस समय जो स्वरूप था उसमें क्या होता, लोग जाते नहीं थे और उसमें भी तमाम तरह की समस्याएँ थीं, या तो पानी में तमाम तरह का प्रदूषण था या तमाम तरह की वहाँ पर जो लोग आसपास रह रहे थे, रहे इसलिए रहे थे क्योंकि वहाँ पर उनको भूमि उपलब्ध हो गई थी विभिन्न माध्यमों से, और लेकिन उन तमाम तरह की समस्याएँ थी। तो उन्होंने क्या किया कि ये देखें कि ये पहले का चित्र है और उसकी अवधारणा की गई और Sabarmati river front development authority बनाई गया। इस तरह से ये बनाने के बाद ये जब किया गया तो अब आप देखें तो जो पानी है, पानी में जो अवशोषित जो सेडिमेंट्स है, मिट्टी है, उसका भी उसको सोचा गया, उसको कैसे कम किया जाए, उसका जो प्रदूषण है वो कैसे उसको कम किया जाए वो भी सोचा गया। साथ साथ एक एक तरह से यहाँ पर लोगों को रिक्रिएशन के लिए जिसमें शाम को लोग जा सकें और कुछ अपना क्वालिटी टाइम व्यतीत बच्चों के साथ व्यतीत कर सकें। जब वो जा रहे हैं तो वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी डेवलप हो गई। ये देखें पहले और बाद का चित्र है। तो इसी तरह से शहरों के विभिन्न हिस्सों को भी किस तरह से किया जा रहा है। और आगे बढ़ते हैं, क्योंकि जब हमारे शहर बढ़ रहे हैं तो शहरों के बढ़ने के साथ साथ क्या हो रहा है कि वहाँ पर जो जल संसाधन है, जिसमें तो तमाम तरह तरह के जल संसाधन हैं, इसमें एक है वो क्षेत्र जिसको कहते हैं वेटलैंड्स। तो वेटलैंड्स पे भी शहरीकरण बढ़ता चला जा रहा है। आप ये देख रहे हैं ऊपर जो एक विभिन्न समय अंतराल की जो मूवी चल रही है, आप देखें कि किस तरह से जल भराव जो क्षेत्र था वहाँ पर उस जगह को भर दिया गया और समय के अंतराल के साथ साथ वहाँ पर बड़े बड़े जो है बिल्डिंगें वहाँ पे आ गई। तो सैटेलाइट ने उसको कैप्चर कर लिया। अब आप देखें, अब हमें ये सोचने की बात है ये कि ये जो जल के जो क्षेत्र थे, जब जब पानी बरसता था तो उसमें पानी इकट्ठा हो जाता था और यही पानी तमाम तरह का उस शहर के लिए उपयोग किया जा सकता था। किस तरह से? क्योंकि उसका पानी आप अगर अवशोषित कर लें और उसको अगर आप फिल्टर कर लें तो जल में सप्लाई की जा सकती थी शहरों को। और साथ साथ शहरों में जो पानी भर जाता है, ये पानी अभी जो रोड में भरा हुआ था, हो भर जाता है तो रोड की बजाय इन सब जल भराव क्षेत्र में भर जाता था। तो ये जो वेटलैंड्स थे और ये जो पानी है, ये हमारे भूजल में जाके मिल जाता था। अब आप समझें कि आप एक तरफ से हमने क्या किया, यहाँ पर ये शहरों का फैलाव हो गया और ये शहर पानी को और जो भूजल में जो पानी मिल जाते और भूजल बढ़ जाता उसको रोक रहे हैं। साथ ही साथ वेटलैंड्स या जलभराव क्षेत्र का क्षरण हो रहा है और तमाम तरह की स्थितियाँ की परिस्थितियाँ उत्पन्न हो रही हैं। तो इसीलिए हमारे शहरों में बाढ़ आ रहे हैं। तो जब ये बाढ़ आ रहा है तो ये सब बाढ़ों, बाढ़ को भी हम किस तरह से कर सकते हैं। अब आप ऊपर जो चित्र देख रहे हैं, देखें कि हमारे शहरों में, विभिन्न शहरों में आपने देखा होगा कुछ ऐसे चित्र हमारे इंटरनेट मीडिया में मिल जाएँगे जहाँ पर मगरमच्छ शहरों के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। वो क्यों हो रहा है? क्योंकि नदी ऊपर पहुँच गई, नदी में पानी ऊपर पहुँच गया और शहर नीचे है और वो जो मगरमच्छ हैं शहरों के अंदर घुस गए हैं। अब वो जो जीव जंतु हैं उनको उतना ही अधिकार है कि वो शहर में अपने ही निवास स्थान पर रहें। इसके लिए जो शहरी का जो बाढ़ जोखिम विश्लेषण है वो किया जा सकता है। अब आगे और मैं थोड़ा बताना चाहूँगा कि नियोजन के लिए हम जैसे शहर है दिल्ली, जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया था, दिल्ली जो शहर है केवल मात्र दिल्ली तक ही सीमित नहीं है, उसके आसपास के जो शहर है उसमें फैलाव हो रहा है। तो क्षेत्रीय योजन की भी आवश्यकता पड़ रही है। तो क्षेत्रीय योजन के लिए भी सुदूर संवेदन का प्रयोग किया सकता है। भारत सरकार ने सुदूर संवेदन की इसी सब क्षमताओं को समझते हुए तमाम तरह की योजनाएँ का निर्माण किया है और ये योजनाएँ चल रही हैं। आप सबने नाम सुना होगा स्मार्ट सिटी, आपने नाम सुना होगा अमृत मिशन, स्वच्छ भारत मिशन, हृदय। इन सभी जो कार्यक्रम हैं, मैं समझता हूँ कि आप सब इस कार्यक्रम के बारे में जानते होंगे और इन सभी कार्यक्रमों में सुदूर संवेदन का इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे आप देखें कि शहरी पुनर्विकास, तो यह देखें कि मुंबई में जैसे कुछ शहर क्षेत्र हैं जिनमें वर्तमान स्थिति इस तरह की है और ये अवधारणा की जा रही है कि जहाँ पर आप जब जाएँगे तो ट्रैफिक का जाम होगा, लोगों को पहुँचने के लिए बहुत समय लगेगा और प्रदूषण बढ़ेगा। इसीलिए लोगों के सहयोग से रीडेवलपमेंट किया जा रहा है। ऐसी प्रक्रिया हर एक शहर, कई शहरों में चल रही है। तो इस तरह से जब ये उच्च हाई राइज बिल्डिंग जब बनाई जाएँगी तो लोग जब जाएँगे तो चाहे वो अमीर हो या जिनके पास साधन हो या साधन ना भी हो, वो सब जब पहुंचेंगे और सुचारू रूप से वहाँ पहुँच सकेंगे। देखें सैटेलाइट डेटा किस तरह से ऐसी अवधारणाओं को वो परिकल्पित जो की गई है उसको किस तरह से प्रदर्शित किया कर रहा है और इसकी नियोजन के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देखें कि 2000 और 2019 के बीच के जो जो चित्र दिखाई दे रहे हैं, किस तरह से एक एक क्षेत्र की वहाँ की वर्तमान की जो निर्मित क्षेत्र था, बिल्डिंग्स थी, उनको डिमोलिश किया गया है और डिमोलिश करने के बाद वहाँ पर हाई राइज बनाया जा रहा है। ये वही क्षेत्र है जहाँ के आप ग्राउंड का, का पिक्चर आप देख रहे हैं। और ऐसे ही और स्मार्ट सिटीज़ की और भी परिकल्पना की जा रही है, तो मैं और भी आपको दिखाना चाहूँगा। कोरिया में एक बहुत बड़ा शहर, अगर आप देखें तो स्मार्ट सिटीज़ की जो परिकल्पना है कुछ और शहरों से की गई थी जो हमारे विश्व के शहर हैं, जैसे एक है सोंगडोंग। तो उन्होंने ये पाया था कि सोंगडोंग जो शहर है वो बढ़ता चला जा रहा है। अगर आप बढ़ने के लिए आगे उनको और भूमि की आवश्यकता होगी तो क्या करेंगे? तो उन्होंने क्या किया कि जो समुद्र का क्षेत्र था उसमें ही उन्होंने आगे इसका विकास किया और ऐसा उन्होंने विकास किया है कि जो वहाँ पर समुद्र से जो टाइड्स आ रहे हैं उससे टाइड से बचा रहे, लेकिन साथ साथ वो जो क्षेत्र है वहाँ पर नियोजन ऐसा हो कि जल वहाँ पर जल की निकासी, जल का आगमन आ, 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 आना और बिजली, पानी, तमाम तरह की जो सुविधाएँ हैं, मूलभूत सुविधाएँ हैं, वहाँ सबको मिलती रहे। और भी योजनाएँ हैं, मैं बताना चाहूँगा आपको। एक प्रधानमंत्री जी की शहरी आवास योजना है, इसके लिए <coughs> भू स्थानिक प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया गया है और उसके लिए हमारा जो भुवन पोर्टल है उसमें क्या किया गया है, इस तरह के जो निवास स्थान जो सरकारी सहयोग से बनाए गए हैं और इसको दुरुपयोग रोकने के लिए सरकार ने ये कहा कि सारे निवास स्थान का जो फोटोग्राफ है और लोकेशन है वो सब मैप कर दिया जाए, जैसे अगला जो भी किया जा रहा है सेम स्थान पर ना हो, कुछ दूसरे स्थान पर किया जाए। और भी योजनाएँ मैं बताना चाहूँगा, जिसका एक और अ, अ, सरकार की योजना है जिसको अमृत कहा गया है। इस अमृत योजना में शहर में सीवरेज और वाटर सप्लाई और मास्टर प्लान, इन सब चीज़ों को बहुत ध्यान दिया जा रहा है। और मैं आपको ब-, मुझे बताते बहुत ही खुशी होगी, इस पूरे नियोजन के लिए भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का जो, अ, इस्तेमाल प्रयोग किया जा सकता है, उसके लिए हमने जो शहरी नियोजन मंत्रालय है उसके साथ मिल करके पूरा कार्यक्रम बनाया है और उसके लिए हम, हमने अपना प्रशिक्षण कार्यक्रम बनाया है। और पूरे देश के लगभग 17 राज्यों से लगभग 300 लोगों ने प्रत्यक्ष रूप से हमारे, हमारे संस्थान में आकर और अप्रत्यक्ष रूप से हमारे जो डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम है लगभग 20,000 लोगों ने इसको समझा है और इस तरह से किस तरह से किया जा सकता है। एक और कार्यक्रम के बारे में मैं बताना चाहूँगा, हमारे देश में कई ऐसे शहर हैं जहाँ पर ऐसी इमारतें हैं जो, जो सांस्कृतिक विरासत के शहर कहलाते हैं। तो 12 ऐसे शहरों को लिया गया है और इन शहरों में जो ऐसी इमारतें हैं उसके नियोजन के लिए भी क्योंकि नियोजन इनका टू भी होना है, थ्री भी होना है। टू इस तरह से होना है कि इस सब जो सांस्कृतिक विरासत के जो स्थान है उसके आसपास जो लोग अपना घर बनाएँ उस पर सरकारी नियंत्रण रहता है कि आप इतना ऊंचाई का ही बना सकते हैं। वो जो सांस्कृतिक विरासत के जो क्षेत्र हैं उनका वर्तमान का जो स्वरूप है उसका भी डॉक्यूमेंटेशन करने की आवश्यकता है। इसके लिए भी हृदय प्रोग्राम चलाया गया है। आप सब जानते होंगे स्वच्छ भारत जो अभियान है इसमें भी आ, जो शहरी निकाय हैं हमारे शहरों के, विभिन्न निकायों ने अपना ऐप बनाया है जिसमें ना, नागरिकों की सहभागिता है और नागरिक ये जान पा रहे हैं कि कहाँ कहाँ पर क्या सुविधाएँ अब उपलब्ध हैं। अब इन सब चीज़ों को करने के लिए डेटा की आवश्यकता है। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हम लोग जब अपना अनुसंधान करते हैं तो हम ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि शहरी नियोजन में जो हमारे संस्थान लिप्त हैं उनकी उनकी आवश्यकताएँ क्या हैं। उनकी आवश्यकताएँ ये हैं कि हम ये जान सकें कि किसी भी जो निर्मित इकाई है उसका वर्तमान में वर्तमान में कितना क्षेत्र है। केवल क्षेत्र केवल एक स्टोरी में नहीं, हर एक स्टोरी में कितना क्षेत्र है, उसका थ्री डी व्यू क्या है, उसका जो आसपास का जो हरित है क्षेत्र है वो कितना है, उसके आसपास का जो पर्यावरण वो कैसा है, तो उसके आसपास पानी वर्षा कितनी हो रही है, क्योंकि वर्षा जब जितनी हो रही होगी उसके अनुसार ही आप बता पाएंगे कि वर्षा का जो जल है वो जल का निस्तारण किस तरह से किया जाए, उसके आसपास का जो पर्यावरण है वो कैसा होना चाहिए। इन सब चीज़ों के लिए हम जो अनुसंधान करता है हमारी भी सोच है, हम ये मान हम ये चाहते हैं कि ऐसा डेटा हमें मिले जिससे कि हम ना केवल उसका टू डी और थ्री डी बना सकें, और थ्री डी ऐसा बना सकें जैसे कि जब किसी जगह पे अगर हमें नहर बिछानी हो, रोड बनानी हो, तो ऐसा डेटा हमें मिल जाए। हमें ऐसा डेटा मिल जाए कि वहाँ पर जो विभिन्न प्रकार के प्रदूषण है उसका न्यून उसका न्यूनीकरण किया जा सके। तो इन सब चीज़ों को समझ समझने के लिए हमें तमाम तरह के डेटा की आवश्यकता है। तो हमें मैं मैं मान के चल रहा हूँ कि आने वाले समय में ऐसे डेटा भी हम प्राप्त हो हमें होगा और जो सुदूर संवेदन के लिए में जो हमारे जो अनुसंधान करता है, जो उपग्रह का निर्माण करते हैं और हम ऐसी अपनी जो अपेक्षाएं हैं उनको हम भेजते रहते हैं। और क्योंकि हम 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 लोग जो है नियोजन में जो लिप्त जो हमारे सरकारी संस्थान है और गैर सरकारी संस्थान है, उनसे हम नियमित नियमित रूप से वार्तालाप करते रहते हैं और हमारे जो उपग्रह के निर्माणकर्ता हैं उनको हम अपनी अपेक्षाएँ उनको हम बताते रहते हैं। मैं मान के चल रहा हूँ कि इन सब अपेक्षाओं से जब हमें पूर्ति आने वाले समय में जब पूर्ति हो जाएगी तो उसके द्वारा हम अपने शहरी का जो नियोजन है हम एक और बेहतर रूप से कर पाएँगे और हमारे शहर जो है कल से और आज से और कल बेहतर बेहतर होंगे और हम एक अच्छे शहर में होंगे। तो आप सबको इस कार्यक्रम में प्रतिभाग करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूँ कि आज का जो सत्र रहा है आपके लिए बहुत उपयोगी रहा है और आपके जो जो भी प्रश्न होंगे मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं उसका उत्तर आपको दे सकूँ। और अब मैं अगर ये इस छोटे से व्याख्यान से आपके मन में कुछ जिज्ञासा न केवल इस इस तकनीकी को इस्तेमाल करने के लिए बल्कि साथ ही साथ इसमें और अनुसंधान करने के लिए कुछ अगर मैं जिज्ञासा और उत्पन्न कर सका हूँ तो मैं समझता हूँ कि आज का जो सत्र है ये वो सक्सेस उसका प्राप्त हुआ है। उस तो मैं इसी के साथ इसको विराम देता हूँ। धन्यवाद।